प्रमोत के घर से अदालत के घर तक इंटर लाकिंग का कारिया कराया गया है वो दिखी नहीं रहा है कि इंटर लाकिंग का कारिया कहां पर हुआ है ध्यान दिजिए यही वो तीन लाख पर रुपयों का यहाँ पर और इंटरलाकिंग का एट यही एक देखी रहा है बाकी और कुछ नहीं दिखा अब आप इस में सक्रेंट को देखी इसक्रें को थोड़ा से लगी कि और हम आपके सामने विजुम चला रहे हैं अब यह जो विजुम चला रहे स्को ध्यान से देखी यहाँ पर जो पे मेंट है उसको कर दिया गया है और इसकड़ लिखा गया है प्रमोत के घर से अदालत के घर तक इंटरलाकिंग का कार्य कराया गया है तो हम यहां पर मौझूद है यह प्रमोत का घर है यह प्रमोत का घर है अदालत का घर किदर है अदालत का घर हुआ है तो देखिए हम बहुत ही सांदार आपको दिखा रहा है इंटरलाकिंग का कारिया कहां पर हुआ है हम ये जा रहे हैं ये अदालत के घर पर हम जा रहे हैं हमको लेकर चलिए भाई लोग अदालत के घर लेकर चलिए यहां पर पीछे पूराना सा एक खड़ंजा दिख रहा है खड़ंजे का निर्माल पहले बहुत ही पहले का दिख रहा है और ये पूर पूरा हो गया है। तो यह है आदालत का घर तो आपने स्वांदार कितना बहतरी इंट्रिक्ण का कार्य किया गया है। जो कि पूरे भारत में इस तरह का इंट्रकुंग कार्य। साधी हैं आप तो आपको पता ही होगा उसके अलावा और भी कौन-कौन शामिल है वह प्रधान जी बताएंगे और सचीव जी बताएंगे सवाल आप लोग के सामने हम छोड़ रहे हैं इसको शेयर किजिए और इनके उपर कार्यवाई कराने के लिए आपको जरूरी एक इस वीडियो को शेय हो Mormon हो जहां पर आरसी साय जहां पेंट लाकिंग किया दिखाया गया तैंडी यही पुटी यह तीनłeACT रुपे का जो है यहां पर और इन्ट लाकिंग का 50 यही ऐखी रहा बाकि और कुछ नहीं दिखा तो इस हीट की कीमत 3 लाख रुपए की है जिसमें गाउवाले इतने संतुष्ठ हैं गाउवाले कभी इस चीज को जानने की कोशिसी ने किये कि इतना पैसा आया है अगर तो उसका यूज हुआ है कि नहीं हुआ है इतना ट्रांसपरेंसी होने के बावजूद तो आपसे निवेदन है कि आप लोग अप्लिकेशन इंस्ट्रॉल कर लें थोड़ सा अनिलाइसिस करें जानने कि अट लिस्ट तीन लख बरबाद हुआ है इसमें जो कि दिखी नहीं रहा है इतना बड़ा लूट और यह एक मामले की बात है इस तरह के कितने म अध्रकार अर्जुन वेदांथ दोस्तों आज इस सीरीज में हम पहुंचे हैं रामकोला के बिशनपूरा गाव में हमारी हमारा जो स्वागत है इन तस्वीरों के साथ हो रहा है देखिए यहां पे जो नाले हैं वो किस इस्तिती में बजबजाय हुए इस्तिती में है और पूरा नाले बिगड़े हुए इस्तिती में और आगे हम आपको अटेच्मेंट में दिखा रहा है वीडियो में कि यह पूरे नाले का पानी जाके आखिरी में ऐसे जगह पर रुखता है जहां पर उसका कोई भी कलप ही नहीं है वहां पर इस्टोर होने के अलावा वहां प पर मची हुई है तो यहां पर जो ग्रामीड है उनसे हम थोड़ा सा बात करने के कोशिश करते हैं कि यहां पर जो नालो का इस्तिती है इतना खराब क्यू है क्या सफाई कर्मी नहीं आते हैं तो थोड़ा हम गलास ही नहीं है इनका थोड़ा सा हम किसी और से भी बात करते है कब आफ़ा दिन पर कितना दिन हो गया लेया बड़ा अब जाता है वह बता रहे है आप परो क्हस्प इरुप ए इसे खरणा शिर्फ होगे नम तो इंटरलाकिंग हुआ है और नो तो आर्सेशी हुआ है और पूरे गाउं का रास्ता यही है बाकि कोई नहीं है जिसको भी जाना है बाहर बस इसी रास्ते से पूरे गाउं के लोग जाते हैं थोड़ा ही दूर है थोड़े दूर में क्यों नहीं बनफाता है कुछ बता है अब ये तो परद्धान जानेंगे, बाकी आम पब्लिक तो बता नजी सकते हैं ने बनवा सकते हैं, परद्धाने बनवा सकते हैं परद्धान परें का भी समय समात्त हो चुका है कि आधा ज pada धी पंशन मले लगेbusना अना हिरा कहा演 साठ शाल से तो आप उपर वान्यक अन्य पिलोने क्कैनि द में अ हम नैसित पहुए गाई Во दिया पत्ट तो सबसे बड़ी बात यह है कि यह इतना गरीब हैं कि वो उसको नहीं दे पा रही है फॉर्म भरने के लिए इनके पास पैसा नहीं है तो यहां पर सरकार को भूत ही अच्छे से एक सर्वे करने की जरूरत है और जानने की जरूरत है कि क्या हम धरातल पर हम जो सरकारी स्कीम लेकर आ रहा हैं उसका implemediation हो पा रहा है यह नहीं फा रहा है जांचा धीकारि यह वहा है यह इप इंट्रलाकेंग का जा रहा है कि यहां पर इंट्रलाकेंग दिखी नहीं और उसी के सामने दिख रहा है सचाले यह देखिए इज़त घर लिखा है जो लिखा है वह उता तहीं वर्थ 2018-19 का समयकाल का है और इसमें दुर्गेश जी को यह लगता है अलाट हुआ है तो यह देखिए दो साल में इसका इस्तिती क्या हो गया है यह इसमें कितने रुपे खर्च करें यह अंदर लगभग प्रत्मिक्ता दी जा रही है और चुनाय में उनको प्रत्यासी बनाये जा रहा है उनको प्रत्मिक्ता देते हुए और लोग उनको चून रहे हैं लेकिन आपको पता है कि पूरा कार्यभार पुराने जो सिस्टम के अनुसार जो पूरिसी उनके पूरिस जो है वो उसको दे तो फिल्हाल आपके जो प्रतिनिदी है वो कहा है अभी है काई गया सुबह से हमारी बात उनसे हुई थी और इंतिजार कर रहे हैं उसके बास से फिर यहां बानने पर नहीं बिल ले चलिए आप से मुलाकात हो गया अभी यहां पास में एक इंटरलाकिंग का कारिया दिखाया है और वह इंटरलाकिंग का कारिया हुआ नहीं है तो इसके संबन्द में आपको पता है सारा कारिया देखते हैं चलिए तो फिल्हाल आपको स्क्रीन शॉट में दिखा रहे हैं उनसे कई बात नहीं उपा रहे हम अपना इनको डिटेल देके जा रहे हैं कि उनका वर्जन ज हम गौम में आयो थे यह जानने के लिए कि क्या इस्तिती है बहुत ही गरवड़ी दिखी जिस पे हमने चाहा कि प्रधान जी आहे सामने और आकर अपने बातों को रखे अपनी बातों को जो कहना चाहते हैं जो समस्य आये थी उसको रखे तो कई बार लागतार कोसिश करने क और जहां हमने वीडियो की शुरुवात की थी वहीं पर मैं खत्म करना चाहता हूं क्योंकि प्रात्मिक बिद्याले जो यहां पर है वो इसमें ताला लॉक है और आपको तस्वीर दिख रहे होंगी कि अंदर की स्थिती क्या है तो हम यहां पर पूरा तस्वीर आपको हम नहीं पाए बाहर से तस्वीर दिख रही है उसे साबसे तो काफी सैटिस्फिक्टरी नहीं है और जो सडकों का है सडक में तो आपने देखा कि किस तरह का घपला हुआ है कितने बड़े पैमाने पर हुआ साल में हमको नहीं लगता है कि बहुत जादा डवलेप्मेंट से जो भी हैं उनको एक बार को स्मीशा करके और यहां पर देखें अभी यहीं पर सरकारी भिद्ध्यालया है उसके सामने जो नलकुफ है वहाँ पर देखिए किस तरह सा पंडोहा लगा हुआ पानी अलगी हुई है जो कि यहाँ पर छोटे बच्चे आते हैं किस तरह के इंफेक्शन होने के डर हूँ तो पूरा हमारा जो परामेटर है उसके हिसाब से इस गाओं को सिर्फ और सिर्फ हम 30% दे सकते हैं कि यहाँ पर डवलप्मेंट का कारे लगभग ना के बराबर हुआ है और जो भी हुआ है वह ब्रस्च चार से लिफ्ट पाएगा